असलाम अलेकूम मैं हुजैनब और आज हम रार्यू क्लब सेंविच थ्री लेस का अगर आप मेरी चैनल पर नहीं है तो इस चैनल को सिस्क्राइब जूर कर ले इसके लिए हमें चाहिए ब्रेड सेंविच की फर्स लेड बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन कीमा एक छोड़े साइस का प्यास जिसको मैं चॉप कर लिए 1 तेबल स्पून ललसन अद्रग का पेस्ट 4 तेबल स्पून टॉमाठो का चप 2 तेबल स्पून चिली सॉस 1 तेबल स्पून नमक 1 तेबल स्पून काली मिर्च पहले हम पैन में ओल डालेंगे और इसमें लेसन अदर का पेस डाल देंगे इसे एक मिंट के लिए भून लेंगे अब इसमें पेस डालेंगे इसे बस हम दो मिंट के लिए पकाएंगे अब इसमें हम चिकन कीमा डालेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे अब इसमें हम नमक डालेंगे और साथ ही काली मिर्ट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम टमैटो केचप डालेंगे और चिली सॉस डालेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिंट के लिए पकाएंगे ये देखें ये अब रेडी हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे अब हम दूसरी लेड़ त्यार करेंगे मैंने दो खीरे लिये थे और उनको कश कर लिया है इसमें नमक लगा के रख दिया था ये देखें नमक लगाने से खीरों का सारा पानी बाई निकल गया अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसमें माईनीज डालेंगे थोड़े से काली मिश डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये देखें ये भी रेड़ी हो गया है अब हम थार्ड लेयर त्यार करेंगे जिसके लिए हमने अंडे को छोड़ छोड़ा कर लेना है अब हम छोड़ी के मज़से से और छोड़ा कर लेंगे मैंने पहले तीन अंडो को छोड़ छोड़ा कर लिया था अब इसको भी हम उसके साथ मिला लेंगे अब अंडो में हम चीज मायोनीज डालेंगे और इसमें काली मिश्ट डालेंगे और नमक अब इन अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखें यह भी रड़ी हो गया है अब हमारी तीनों लेयर्स का मिठियर रड़ी है हम चार ब्रेट लेंगे एक ब्रेट पर हम चिकन बार मिठियर डाल देंगे और इस पर अच्छे से लगा लेंगे दूसरे ब्रेट पर हम अंडे का मिठियर लगा लेंगे पर बिखे भी मटिय लगा लेगे भीिए द॑ US अब हम छिंपन ब्रेड वार्य के लिए और लेगे वरिंगे इसे पर हम स्थिंपल ब्रैड्ड के लेगे अब हम ब्रेट की सैट्स कट कर लेंगे अब हम इने ट्राइंगल की शेप में कट कर लेंगे दिखें सैंड्विश के किने अच्छे कलर्स आ रहे हैं इसी तरह हम बाके की ब्रेट्स भी बिना लेंगे इनका भी हम ट्राइंगल की शेप में कट कर लेंगे यह देखें इतने मज़े कि हमारी थी लेयर सैंविचिस रेडी हो गये हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा और दूसरों के साथ शेयर कीजेगा अच्छे प्राइंगल कीजेगा